Hello guys, welcome back to my channel. Guys आज मैं आपको सिखाऊंगा कि 2023 साल में कैसे Facebook page तैयार करना है, how to create Facebook page on 2023। क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा और मेरा चैनल पर भी ऑलरेडी वीडियो पड़ा हुआ है कैसे Facebook page तैयार करना है, कैसे Facebook page बनाना है, ठीक है। लेकिन वो बहुत ही पुराना हो गया। 2023 साल में बहुत कुछ चेंज हुआ है facebook पर, ठीक है। नया प्रोसेस में आज आपको सिखाऊंगा कैसे Facebook page तैयार करना है, वो भी विथ सेटिंग्स के साथ, यानी फुल सेटिंग्स के साथ आज मैंने सिखाया कि Facebook page कैसे बनाना है, ठीक है। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा क्योंकि मैंने डिटेल्स कंप्लीट यहाँ पे सिखाया है। जस्ट आप वीडियो को एंड तक देखिए तो ही आपको समझ में आएगा, ठीक है। और Facebook page एक्सपर्ट बनने के लिए जस्ट चैनल के साथ रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पहली बार हो तो, और नोटिफिकेशन बेल कॉल बटन पर प्रेस कर लेना, और facebook पे देख रहे हो तो जरूर फॉलो कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि Facebook page रिलेटेड और भी बहुत सारे नेक्स्ट पार्ट वीडियो आने वाले हैं। जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा, ठीक है। चलिए सीख लेते हैं नया प्रोसेस से कैसे Facebook page तैयार करना है। चलिए सबसे पहले मैं facebook एप्लीकेशन ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पे जो प्रोफाइल का लोगो आपको शो हो रहे हैं, जस्ट यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यानी आपका प्रोफाइल पे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे देखिए पेज वाला एक ऑप्शन आपको मिलेंगे, जस्ट आप पेज वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा ऑलरेडी दो पेज है, the tech education और वन टू। जस्ट ये टेस्ट के लिए मैंने किया था, तो the tech education ये मेरा पेज ऑलरेडी है। तो वीडियो का लास्ट पार्ट यानी एंड पार्ट में आपको एक डाउट क्लियर करने वाला हूं कि एक ही आईडी से आप कितना पेज तैयार कर सकते हैं, एक ही आईडी से आप कितना पेज तैयार कर सकते हैं। जैसे मेरा एक ही आईडी से दो पेज ऑलरेडी है, ठीक है, एक है the tech education और एक है वन टू, दो पेज ऑलरेडी है। तो एक आईडी से कितना पेज तैयार कर सकते हैं वीडियो का लास्ट पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगा। जस्ट वीडियो पे बने रहें, आपको मैं क्लियर करने वाला हूं वो डाउट, ठीक है। नया पेज कैसे तैयार करना है आपको इससे लेना देना है। चलिए आपको अभी क्रिएट वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड वाला एक ऑप्शन मिलेंगे, तो गेट स्टार्टेड वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो पेज का नेम आप रखना चाहेंगे यहाँ पे आपको वो डालना है, ठीक है, यानी आपका पेज का नेम यहाँ पे आपको रखना है। तो मैं एक सजेस्ट यहाँ पे कर सकता हूँ, जो भी पेज आप नेम रखना चाहेंगे आप रख सकते हैं आपके हिसाब से, लेकिन जो भी कैटेगरी का आप पेज बना रहे हैं उस कैटेगरी का मिलता जुलता एक नेम आप रखिएगा। जैसे मेरा जो पेज का नेम मैं रखने वाला हूँ वो है सुमंतो ब्लॉग्स, ठीक है। तो सुमंतो ब्लॉग्स इसमें आपको बहुत ही आसानी से पता चलेगा, ब्लॉग्स नाम सुनते हैं कि यहाँ पे आपको ब्लॉग रिलेटेड कॉन्टेंट ही मिलेगा, ठीक है। तो आप कैटेगरी के वाइज का मिलता जुलता एक नाम आप रख सकते हैं। और एक यहाँ पे चीज आप नोटिस कीजिए, पेज क्रिएट करने के समय आपका एक एक स्टेप आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। जितने स्टेप आप कंप्लीट करेंगे यहाँ पे उतना ही स्टेप आपको ब्लू कलर ऐसा लाइन आ जाएगा। अभी मैं फर्स्ट स्टेप पे हूँ, जैसे ही नाम तैयार हो जाएगा तो सेकंड स्टेप पे मैं आ जाऊंगा, आप ध्यान से देखिएगा। तो जब ये लास्ट आ जाएगा, ये लास्ट सेक्शन में आ जाएगा ये ब्लू कलर का लाइन, तब ये पेज आपका तैयार हो जाएगा। चलिए एक एक करके आपको दिखाऊंगा, जस्ट आप बने रहे वीडियो पे, पूरा आपको पेज कैसे तैयार करना है। 2023 साल से बहुत कुछ चेंजेस हो चुका, चलिए आपको क्लियर कर देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पेज का नेम रखना है।
मैंने सुमंत ब्लॉग्स यहाँ पे रख लिया और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया। अभी मैं सेकंड स्टेप पे हूँ, ठीक है। और सेकंड सेकंड स्टेप पे यहाँ पे आपका जो कैटेगरी आप रखना चाहेंगे, जिस कैटेगरी का पेज आप बना रहे हैं उस कैटेगरी यहाँ पे सर्च करना है। जैसे मैं ब्लॉग रिलेटेड कैटेगरी के कंटेंट में अपलोड करूँगा तो ब्लॉग कैटेगरी है, तो यहाँ पे मैं ब्लॉग सर्च करूँगा, ठीक है। चलिए क्या आते हैं देख लेते हैं। यहाँ पे आप थ्री कैटेगरी ऐड कर सकते हैं, यानी एक ही कैटेगरी आप थ्री नेम आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। चलिए मैंने यहाँ पे दो कैटेगरी रख लिया, रेस्टोरेंट और कॉमेडियन, और यहाँ पे क्रिएट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक क्रिएट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट आप आ जाएंगे, यानी थर्ड स्टेप पे आप आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे थर्ड स्टेप पे मैं आ गया हूँ और थर्ड स्टेप पे आपको बता रहे हैं कि आपको कुछ जनरल सेक्शन में आपको बायो ऐड करना है, यानी आपका पेज के बारे में कुछ लिखना है, आपके खुद के बारे में नहीं, पेज के बारे में कुछ लिखना है, ताकि वो डिटेल्स पढ़ के आपको व्यूअर्स को समझ जाना चाहिए कि आपका पेज में आप क्या वीडियो अपलोड करेंगे और इसमें आपको क्या आ, करना चाहेंगे वो आपको व्यूअर्स को पता चल जाना चाहिए, ठीक है। तो पेज के बारे में यहाँ पे कुछ लिखिएगा ये बायो वाला सेक्शन में। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन आपको मिलेंगे, तो कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन पे आपको वेबसाइट डालना है, यानी आपका कुछ वेबसाइट है तो यहाँ पे आप उस लिंक यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, डाल सकते हैं वेबसाइट। और यहाँ पे ईमेल एड्रेस आपको देना है, ठीक है। तो email address, active email address दीजिएगा ताकि उस ईमेल आईडी से आपको बहुत कुछ अपडेट हो या facebook का कोई नोटिफिकेशन हो आपको उस ईमेल आईडी पे पहुंचेगा। तो आप एक्टिव ईमेल आईडी यहाँ पे दीजिएगा। और यहाँ पे फ़ोन नंबर ऐड करना है तो फ़ोन नंबर आप चाहें तो दे सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे फ़ोन नंबर आपको देना है। चलिए और भी आपको स्क्रॉल करना है तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको लोकेशन वगैरह देना है, आप जिस लोकेशन पे बिलोंग करते हो लोकेशन का एड्रेस देना है और सिटी यहाँ पे आपको डालना है और J I P code, J I P code और पोस्ट कोड या कुछ भी लिखा आपको हो सकता है। तो पोस्ट कोड या जे I P code जो भी हो, जेड I P code जो भी हो, यहाँ पे आपको मीन जो है एक ही मीनिंग होते हैं वो है कि पिन नंबर, यानी पिन नंबर आपको यहाँ पे देना है, ठीक है। पिन नंबर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल कीजिए तो देखिए और भी आपको यहाँ पे देना है आवर्स। आवर्स का मतलब क्या होता है चलिए आपको समझाते हैं। जैसे आपको जिस टाइम पे आप अवेलेबल होंगे उस टाइम पे आपका व्यूअर्स को ये ऑनलाइन दिखाई देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप नो आवर्स अवेलेबल पे क्लिक करेंगे तो आपके व्यूअर्स का आप ऑनलाइन होने के बावजूद भी आपका व्यूअर्स को ऑनलाइन शो नहीं किया जाएगा, ठीक है। और ऑलवेज ओपन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो जिस टाइम आपने ऑनलाइन नहीं हो उस टाइम भी आपका व्यूअर्स को ऑनलाइन दिखाएंगे, ठीक है, ऑलवेज ओपन पे क्लिक करने से। और यहाँ पे स्टैंडर्ड आवर्स मतलब आपके जो ऑफिशियली टर्म यहाँ पे चूज कर सकते हैं कि आप किस डेट में ऑनलाइन आप व्यूअर्स को दिखाना चाहेंगे, ठीक है, उस डेट में ऑटोमेटिक ऑनलाइन दिखाएगा। तो इस तरह आप ये बिजनेस के पर्पस यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंडेड करूंगा आपको कि यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है ये नो आवर्स अवेलेबल, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा। मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, ये मेरा खुद का ओपिनियन है, नो आवर्स अवेलेबल में क्लिक करूंगा ताकि कोई किसी को पता ना चले कि मैं ऑनलाइन हूँ, ठीक है। चलिए मैं नो आवर्स अवेलेबल पे क्लिक क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो सारी के सारे फॉर्म है ये आपको भरना है।
चलिए मैं भरता हूँ, फिर नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे पूरा फॉर्म मैंने भर दिया, यहाँ पे बायो ऐड कर दिया और ईमेल आईडी पे मैंने डाल दिया। वेबसाइट मेरा नहीं है, मैंने स्किप किया इसको, और फ़ोन नंबर भी मेरा नहीं है तो फ़ोन नंबर मैंने स्किप किया। लोकेशन वगैरह देखिए यहाँ पे एड्रेस पूरा डाल दिया, पिन नंबर भी दे दिया और आवर्स में नो आवर्स अवेलेबल मैंने क्लिक किया, चूज़ किया, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों देखिए यहाँ पे आपका पेज का जो नेम है ये फर्स्ट पार्ट आपको कंप्लीट हो चुका, ठीक है। तो लेकिन पूरा कंप्लीट अभी नहीं हुआ, जस्ट आप वीडियो देखिए तो ही आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे स्टेप पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, जस्ट आपको वन टू थ्री फोर स्टेप यहाँ पे कंप्लीट हुआ, ठीक है। और भी स्टेप बाकी है, जस्ट वीडियो एंड तक देखिए, क्योंकि बहुत कुछ करना पड़ेगा आपको। अगर सेटिंग्स ठीक ठाक नहीं करेंगे आप जितना भी वीडियो डाल दो आपका पेज का वायरल नहीं होगा, आपका पेज ग्रो नहीं करेगा, ठीक है, आपको मेहनत बर्बाद हो जाएगा। जस्ट आप वीडियो को एंड तक देखिए तो ही आपको समझ में आएगा, क्योंकि बहुत कुछ सेटिंग्स यहाँ पे करना पड़ेगा। चलिए एक एक करके आपको दिखाते हैं। तो आपको यहाँ पे अभी जो करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको एडिट एक्शन बटन पे क्लिक करना है। एडिट एक्सटेंड बटन पे क्लिक करने के बाद इस तरह आपको शो किया जाएगा। तो यहाँ पे ट्राई इट पे क्लिक करना है। तो वॉच नाउ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, कि वॉच नाउ पे क्लिक करके आप यूट्यूब चैनल है आपका तो यूट्यूब का लिंक यहाँ पे डाल सकते हैं, ताकि आपका यूट्यूब चैनल पे भी आपका व्यूअर्स वहाँ पे पहुँच के वो वीडियो देख पाएगा, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पे मैंने वॉच नाउ पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ठीक है। जस्ट वॉच नाउ पे मैं क्लिक करके यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट बटन पे जैसे मैं क्लिक करूंगा दोस्तों, यहाँ पे यूट्यूब चैनल का जो लिंक है वो लिंक यहाँ पे आपको डालना है। चलिए मेरा यूट्यूब चैनल का लिंक यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। पे आप इस तरह यूट्यूब चैनल है तो आप लिंक डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करना है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पे आप चाहें तो यहाँ पे कैमरा आइकॉन पे क्लिक करके आप कोई कवर फोटो आप डाल सकते हैं, या तो प्रोफाइल फोटो, पेज का जो प्रोफाइल फोटो है यहाँ से आप डाल सकते हैं कैमरा आइकॉन पे क्लिक करके। चलिए अगर आपने कोई बना के रखा प्रोफाइल फोटो या कवर फोटो तो आप डाल दीजिए। चलिए मैं डाल देता हूँ। और दोस्तों ये जो आपको बनाना है ये पिक्सल लैब से बनाना है। मैंने पिक्सल लैब से ये तैयार की है। अगर पिक्सल लैब का ट्यूटोरियल वीडियो आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। जैसे ये मेरा पिक्सल लैब से ही क्रिएट किया है और यहाँ पे मैं प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने लोगो इस तरह कुछ रखना चाहता हूँ। चलिए इसको भी मैंने पिक्सल लैब से ही बनाया है। अगर आपको वीडियो, आपको ट्यूटोरियल वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इस तरह आपको कवर फोटो या प्रोफाइल फोटो डाल देना है, ठीक है। और यहाँ पे जो मेरा पेज का नेम ऑलरेडी आपको शो किया जाएगा, शो कर रहा है, देखिए सुमंत ब्लॉग्स। तो अभी आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो नेक्स्ट बटन है यह नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। चलिए मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर देना है, यानी व्हाट्सअप नंबर, ठीक है। ये बिजनेस पर्पस, अगर आपके कोई बिजनेस है तो यहाँ पे व्हाट्सअप के माध्यम से आप ऐड कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, व्यूअर्स के साथ तो या कस्टमर्स के साथ। तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप नंबर चाहे तो दे सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो मैं नहीं देने वाला हूँ। जस्ट देखिए यहाँ पे मैंने फ़ोन नंबर ऐड नहीं किया हूँ तो यहाँ पे स्किप कर देता हूँ, ठीक है। स्किप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको friends इनवाइट करना है, यानी कुछ friends को यहाँ पे आपको ऐड करना है इनवाइट friends पे क्लिक करके। जैसे पाँच छः आप पहले से आप ऐसे ही क्रिएट कीजिएगा और पाँच छः friends को यहाँ पे इनवाइट कीजिएगा और इनवाइट करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा।
तो जैसा ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे stay informed about your page, यानी आपके पेज के बारे में कुछ इन्फॉर्म करना है व्यूअर्स को। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है page notification on your profile, यानी आपका नोटिफिकेशन, पेज के नोटिफिकेशन आपके प्रोफाइल पे लेना चाहते हो तो यहाँ पे आपको एनेबल करके रखना है, तो इसको एनेबल करके नहीं रखिएगा, ठीक है, इसमें कोई लेना देना नहीं है, आप जस्ट एनेबल करके रखिएगा। और marketing promotional emails about your page, यानी आपके पेज के बारे में कोई मार्केटिंग या प्रोफेशनल ईमेल्स आप लेना चाहते हैं तो जस्ट यहाँ पे आपको एनेबल करना है, इस तरह एनेबल कीजिएगा अगर आप लेना चाहते हैं मेल के माध्यम से तो, ठीक है। तो इसमें ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जस्ट यहाँ पे फिर जो ऑप्शन है दोस्तों देखिए यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही डन पे क्लिक करेंगे देखिए पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, यानी पेज पूरा कंप्लीट हो चुका। और भी पेज का बहुत सारे सेटिंग्स करना पड़ता है, तो एक ही वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो मैंने सारी के सारे सेटिंग्स, पेज का सेटिंग्स कैसे करना है, सारे के सारे सेटिंग्स नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट पार्ट में आपको दिखाऊंगा, सिखाऊंगा, ठीक है। जस्ट आप फॉलो कीजिए इस पेज को, या यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल बटन पर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा यानी facebook page का सेटिंग्स का वीडियो, ताकि आपका पेज पे वीडियो कोई भी वीडियो डालो तो आपका पेज का वायरल हो जाएगा, पेज का ग्रो करेगा। लेकिन कोई भी सेटिंग्स ठीक ठाक नहीं करके रखेंगे तो आपका पेज वायरल ग्रो कुछ नहीं होगा, चाहे जितने भी वीडियोस आप अपलोड करो, ठीक है। जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा। तो अभी आपको स्टार्ट टूर पे क्लिक करना है और यहाँ पे नेक्स्ट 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 कर देना है, फिर यहाँ पे डन ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे मेरा पेज ऑलरेडी तैयार हो चुका है, यहाँ पे जीरो लाइक्स जीरो फॉलोअर्स अभी दिखा रहे हैं। तो फॉलोअर्स कैसे बढ़ाना है वो भी मैं आगे पार्ट लेके आऊँगा, जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा, देखते रहिएगा, एक एक करके पार्ट आने वाले हैं, ठीक है। तो Facebook page कैसे बनाना है जस्ट आज मैंने आपको दिखाया। और यहाँ पे देखिए how healthy is your page, यानी आपका पेज का जो क्वालिटी है देखिए यहाँ पे गुड है, ठीक है, यानी ग्रीन कलर है और यहाँ पे आपको गुड ऐसा ही रहना चाहिए, ठीक है, कभी भी आपको नीचे घटना नहीं चाहिए। तो जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा, नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द ही आने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे सारी की सारी पेज का जो सेटिंग्स है मैं आपको दिखाऊंगा। अगर कोई भी सेटिंग्स अपने गलती की हो तो आपने जितने भी सारे वीडियोस अपने पेज पे अपलोड करो आपके वीडियो पे व्यूज़ नहीं आने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि पेज का सेटिंग्स आपको ठीक ठाक करके रखना है। चलिए नेक्स्ट आपको वीडियो आएगा, नेक्स्ट पार्ट कैसे सेटिंग्स आपको करना है, जस्ट चैनल के साथ रहिएगा। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो पे, आपका ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।